गोलू की क्लास में इंग्लिश का पीरियड चल रहा था। सर ग्रामर पढ़ा रहे थे। सर बोले, बताओ गोलू, ईंट का प्रयोग कब करते हैं? गोलू बोला, सर, घर बनाते वक्त। संता बोला, यार बंता, एक बार स्कूल में ज़बरदस्ती गाना गाने के लिए मुझे खड़ा कर दिया गया। मैंने भी राष्ट्रगान गाकर सबको खड़ा कर दिया। लड़की बोली, हेलो बेबी, तुम्हारी याद आ रही थी। लड़का बोला, अभी सैलरी नहीं आई है मेरी जान। लड़की बोली अच्छा चलो कोई बात नहीं, पापा आ गए, बाय। संता ईंट से पत्थर तोड़ रहा था। संता का सर फट गया। डॉक्टर बोले, ये कैसे हुआ? संता बोला, मैं ईंट से पत्थर तोड़ रहा था सर। एक आदमी ने मुझसे कहा, कभी खोपड़ी का इस्तेमाल भी कर लिया करो। सरदार ने मेडिकल स्टोर से दवाई ली और स्टोर वाले से कहा, चीनी भी दो। स्टोर कीपर बोला, चीनी यहाँ नहीं मिलती। सरदार बोला, हम पागल नहीं हैं, हम पढ़े लिखे हैं, दवा पर लिखा है शुगर फ्री, चीनी तो तुम्हें देना ही पड़ेगा। टीचर बोले, अगर कोई छोटा ग्रह पृथ्वी से टकरा जाए तो क्या होगा? स्टूडेंट बोले, टन टन की आवाज़ आएगी। टीचर बोले, क्यों? स्टूडेंट बोले, क्योंकि सन्नी लियोन ने गाया है ना कि ये दुनिया पित्तल दी। संता एक बार डबल डेकर वाली बस में चढ़ गया। कंडक्टर ने उसे ऊपर भेज दिया। संता थोड़ी ही देर में भागता हुआ वापस आया और बोला, साले मरवाएगा क्या? ऊपर तो ड्राइवर ही नहीं है। पत्नी बड़े प्यार से बोली, सुनिए जी, मेरी स्किन बहुत ऑयली सी हो गई है, बताइए ना मैं क्या लगाऊं? पति बोले, ये लो विम बार, ये पूरी चिकनाई हटा देगा। पत्नी अपने पति से बोली, देखो जी, मैं इसे पिछले सात साल से लगातार पहन रही हूँ, फिर भी इसकी फिटिंग वैसी की वैसी ही है और तुम मुझे मोटी कहते रहते हो। पति बोले, भगवान से डर मोटी, ये सॉल है सॉल।